सो हेलो दोस्तों, अगेन welcome है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आ चुका हूं और इस वीडियो में हम ट्रेडिंग से रिलेटेड thumbnail को क्रिएट करेंगे। तो अगर आप भी ट्रेडिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाते हो तो आपको ट्रेडिंग से रिलेटेड thumbnail की ज़रूरत पड़ती होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको thumbnail का complete material plus PLP file भी दूंगा, जिससे आप बहुत आसानी से अपने वीडियोज़ के लिए ट्रेडिंग वाला प्रोफेशनल thumbnail क्रिएट कर पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये मेरा Telegram Channel है, यहाँ पर मैं नए नए thumbnail के मटेरियल प्लस PLP file को अपलोड करता रहता हूं, जो कि आपके काफ़ी ज़्यादा यूज में आने वाले हैं। तो आप लोग मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। इस thumbnail का जो भी मटेरियल है और जो PLP file है वो भी मैं अपने Telegram Channel पे अपलोड करूंगा, तो वहीं से आपको डाउनलोड करना होगा। तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त abhishek और आपका स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे thumbnail देख सकते हो, इस वाले thumbnail को हम इस वीडियो में क्रिएट करेंगे, तो वीडियो को एंड तक वॉच करना, बीच में स्किप मत करना। साथ ही दोस्तों यहाँ पे thumbnail को क्रिएट करने के लिए हम Pixellab application का यूज करेंगे। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी आप लोग यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन को देख पाओगे, यहाँ पे मैंने अपने Pixellab application को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपको thumbnail को कैसे क्रिएट करना है सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप और बहुत आसानी से आपको समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, कंटिन्यू वॉच करना। सो चलिए शुरू करते हैं। अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको इमेज साइज पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको देखिए कस्टम पर क्लिक करके और YouTube thumbnail को सेलेक्ट करना है और सिंपली यहाँ पे ओके कर लेना है। तो आपके YouTube thumbnail का जो साइज होगा वो यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे जो टेक्स्ट आपको मिल रहा है सबसे पहले इसको आपको डिलीट कर लेना है। अब इसको मैंने डिलीट कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको फोर्थ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कलर पर क्लिक करना है। कलर पर क्लिक करने के बाद कलर और ग्रेडियंट के आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको कलर पर क्लिक करके सिंपली ब्लैक कलर को यहाँ पे चूज कर लेना है। अब सिंपली यहाँ पे आपको डन कर लेना है। डन करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ उनको आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे ऐड करना है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। बहुत आसानी से आप प्रोफेशनल thumbnail को क्रिएट कर लोगे। तो यहाँ पे अब आपको प्लस पर क्लिक करना है, then उसके बाद फ्रॉम गैलरी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे then यहाँ पे मैंने सारी इमेजेस को पहले से क्रिएट करके रखा है, पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो सभी को मैं Telegram Channel पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको नीचे आना है, then यहाँ पे आपको सबसे पहले इस वाले इमेज को यहाँ पे ऐड करना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसको जैसे यहाँ पे ऐड करोगे then simply यहाँ पे आपको डन कर लेना है। तो आपका जो इमेज है, जो लेंस वाला इमेज है, वो यहाँ पे आपका आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, नीचे आपको थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करोगे तो आपको रिलेटिव साइज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे देन यहाँ पे इसको आपको फुल स्क्रीन में सेट कर देना है। देन यहाँ पे सिंपली आपको डन कर लेना है और अब यहाँ पे आपको लेयर पे आके इसको लॉक कर लेना है। लॉक आपको ज़रूर करना है ताकि ये इमेज अपनी पोजीशन से मूव ना करे, तो आपको लॉक कर देना है। अब इसके बाद आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है, उसके बाद फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है। देन अगेन से यहाँ पे इसके बाद वाला जो भी इमेज है उसको आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो मैं इन शेप्स को यहाँ पे ऐड करूँगा, देन सिंपली यहाँ पे अपन डन करेंगे। तो इमेज अपना यहाँ पे आ चुका है। अब इसके बाद रिलेटिव साइज पे आके और फुल स्क्रीन में इसको यहाँ पे सेट कर लेना है। देन यहाँ पे डन करेंगे। अब डन करने के बाद लेयर पे आपको आना है, देन इसको यहाँ पे लॉक कर देना है। तो इसी तरीके से आपके बाकी के इमेज जो हैं उनको भी यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी पे जाऊँगा और इसके बाद वाला जो इमेज है उसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे। देन सिंपली यहाँ पे डन करेंगे। अब रिलेटिव साइज पे आके इसको फुल स्क्रीन में सेट करेंगे तो इस तरीके से हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको डन कर लेना है, देन लेयर पे आके इसको लॉक कर लेना है। तो इसी तरीके से जितने भी आपके इमेजेस हैं उनको यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। बहुत आसान है, कोई भी यहाँ पे एक्स्ट्रा काम आपको नहीं करना है, सिर्फ इमेज को यहाँ पे लाके सेट कर देना है। तो चलिए मैं बाकी के इमेजेस को सेट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। सो दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे लगभग मैंने बैकग्राउंड में जो भी मटेरियल था उन सभी को यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो आपको भी एक एक करके सभी मटेरियल को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है, तो आपका जो बैकग्राउंड है वो इस तरीके से यहाँ पे रेडी हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे प्लस पर क्लिक करना है, देन उसके बाद फ्रॉम गैलरी पे आपको आना है और यहाँ पे आपको अपना एक इमेज ऐड करना है। तो यहाँ पे मेरे पास एक इमेज है, उसको यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ। देन ऐड करने के बाद इसको यहाँ पे मैं सेट कर लेता हूँ। सो यहाँ पे मैंने इमेज को सेट कर दिया, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब इसी तरीके से आपको इमेज को ऐड करना है और यहाँ पे लॉक कर लेना है, तो आपका जो कंप्लीट thumbnail है वो लगभग यहाँ पे रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको अपने टेक्स्ट वगैरह को यहाँ पे ऐड करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली आपको ए वाले फॉन्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे टेक्स्ट पर क्लिक करके आपको अपने टेक्स्ट को यहाँ पे ऐड कर लेना है। फॉन्ट वगैरह आपको कौन सा यूज करना है वो सब मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। अब इसके अलावा दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इस thumbnail का PLP file वगैरह यूज करोगे तो जो टेक्स्ट वगैरह है वो भी यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक से ऐड मिल जाएंगे, आपको सिर्फ उनको चेंज करना होगा। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो उसको ऐड कर सकते हो। मैंने पहले से टेक्स्ट को क्रिएट करके रखा है तो उसको यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ, आप चाहो तो उनको भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं प्लस पर क्लिक करूंगा, देन फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पे जो मैंने अपने फॉन्ट क्रिएट करे हैं उनको सिंपली यहाँ पे ऐड कर लूंगा। तो फॉन्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अब इनको यहाँ पे मैं फुल स्क्रीन में सेट कर लूंगा तो ये अपनी पोजीशन पे ऑटोमेटिक से सेट हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैं इनको सेट कर लूँगा। देन यहाँ पे लेयर पे आके इनको आसानी से लॉक कर लूँगा। तो यहाँ पे कंप्लीट जो thumbnail है वो आसानी से आप एक से दो मिनट के अंदर रेडी कर लोगे और इसको आप अपने वीडियो में आसानी से यूज कर सकते हो। कोई भी कॉपीराइट वगैरह का इशू आपको नहीं आएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। सो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत आसानी से प्रोफेशनल thumbnail को क्रिएट कर पाओगे। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा जो thumbnail का मटेरियल है और जो PLP file है उसको मैंने अपने Telegram Channel पे अपलोड कर दिया है, तो आप लोग जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हो। और जो PLP file का पासवर्ड है वो आपको इसी वीडियो में कहीं मिल जाएगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक वॉच करना, तभी आपको पासवर्ड मिलेगा। तो यार मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।